कि पीएलए कम्स क्लोज, करीब आए तो इंडियन ट्रूप्स कैन फायर, गोली चला दो। अच्छा, यानी वो 500 मीटर्स या पहले ही बहुत करीब हैं, तो लेकिन अब ये कहा गया है कि गोली चला दो।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। भारत और चीन के बीच बहुत महीनों से तनाव चल रहा है लद्दाख में, ये आपको पता होगा। और इसी वजह से मोदी जी ने भारतीय सेना को ये कहा है कि वो चीन के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं, उन्हें न्यू दिल्ली से पूछने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कि चीन अगर भारतीय सेना पर हमला करे तो उसके जवाब में भारतीय सेना चीन पर फायरिंग कर सकती है। तो इसी पर pak media बात कर रहा है। pak media कह रहा है कि मोदी के भारतीय आर्मी को ये खुला हाथ देने के बाद चीन और भारत के बीच जो तनाव है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। pak media इस पर बहुत ही ज़्यादा हैरान है कि मोदी जी ने चीन के खिलाफ भारतीय आर्मी को ऐसा खुला हाथ दे दिया है कार्रवाई करने के लिए। उन्हें लगा था कि मोदी जी चीन के खिलाफ कोई सख्त एक्शन नहीं लेंगे, पर मोदी जी ने सबको ये गलत साबित कर दिया। तो उसी पर pak media बात कर रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार ना करके ये वीडियो देखते हैं।
और मैं सिर्फ आपको ये बताऊं कि द हिंदू जो है वो आज फर्स्ट टाइम उसकी जो पहली दफ़ा ये बात हुई है कि जो एलएसी होता था किसी ज़माने में, जो ख़त्म हो चुका है china के साथ बॉर्डर एरियाज़ हैं जो, उसके बारे में वो आ, कहा है उन्होंने कि ऑफिशियल्स ने कि पीएलए कम्स क्लोज, करीब आए तो इंडियन ट्रूप्स कैन फायर, गोली चला दो।
जी। बॉर्डर एरिया। हम्म।
अच्छा, यानी वो 500 मीटर्स या पहले ही बहुत करीब हैं, तो लेकिन अब ये कहा गया है कि गोली चला दो सीधा। अच्छा, ये कहना बड़ा आसान है, मगर अगर गोली चल गई, आ, कई दफ़ा गोली चलती रही है पैंगोंग सू के इलाके में, इन दिनों में अखबार लिख रहा है, लेकिन ये कि क्या गोली चल गई तो फिर गोली कंट्रोल कैसे होगी?
हम्म।
क्या गोली गोलियां क्या नहीं नहीं नहीं।
टॉक से तो कुछ भी नहीं हो रहा। ठीक।
और असल जो बात है ये अगर आप देखें, ये क्या कि China has never taken India seriously, और while New Delhi never made a clear choice between what it wants, चाहता क्या है बीजिंग से, बीजिंग से क्या चाह रहा है, तो possibility of miscalculation is growing, यानी जंग का खतरा कि मिसकैलकुलेट करके वो बढ़ रहा है, बराह रास्त उसका उसके असरात pakistan पे होने जा रहे हैं।
बढ़ रहा है। ठीक है, ब्रेक ले लेते हैं।
अब देखें कि ये जो इंडिया के साथ मामला हो रहा है, इंडिया china, पहले इससे पहले जब भी भारत और pakistan की कशीदगी होती थी तो अमेरिका कूदता था बीच में, अरब ममालिक आ जाते थे, तुर्की आ जाता था, कोई यूरोप के मुल्क आ जाते थे बीच में, क्योंकि कहते थे कि दो न्यूक्लियर पावर्स हैं तो ऐसा ना हो कि इनके दरमियान कशीदगी पैदा हो जाए। इस वक्त पहली दफ़ा पहली दफ़ा दुनिया की तारीख में तीन न्यूक्लियर पावर्स पड़ोसी आपस में कशीदगी हैं, तीन न्यूक्लियर पावर्स china, लेकिन पूरी दुनिया खामोश है। अब देखें पूरी दुनिया खामोश है, उसकी वजह यह है कि pakistan इंडिया का होता तो आधी दुनिया कूद चुकी हुई होती है अभी तक, इंडिया से भी अब बयान सुन रहे होते हैं हमारी, लेकिन china इंडिया pakistan तीन बड़े मुल्क, और इनकी आबादी अब देखें तो एक दुनिया एक तरफ है और ये तीन मुल्क एक तरफ है, और तीनों की सरहदें और तीनों न्यूक्लियर पावर्स।
तो बात यह है कि अब दुनिया खामोश है, दुनिया इसमें कुछ भी नहीं बोल रही। और आगे भी अगर ये एक्सकलेट होता है मामला इंडिया और china का, तो इंडिया कहाँ पर है, किस कैंप में है, रूस की तरफ क्यों जा रहा था, मतलब ईरान क्यों गया, ओआईसी में अब चले जाएं तो क्या करेगा ओआईसी, क्या करेगा, china से लड़ेगा जाके, इसराइल के साथ ताल्लुकात तो हैं, तो क्या इसराइल मदद करेगा आके china के खिलाफ, उनकी फौजें आएंगी अपना छोड़ के गजा और वहाँ। तो बात यह है कि वो अच्छा अगर कुछ देना था तो इंटेलिजेंस देनी थी आपको कि जी पीएलए मूव करी, वो भी नहीं दी आपको कि पीएलए। तो एक अजीब सा मामला है जिसके अंदर ये टेंशन्स आने वाले दिनों में राइज करेंगी। देखें ग्लोबल टाइम्स कह रहा है कि China can powerfully counter US strikes in first and second island chains. अच्छा, अब इसका मतलब ये है कि पहली और सेकंड आइलैंड सेकंड आइलैंड चेन का मतलब गुआम हो गया ना, एंडरसन बेस जो है, तो अगर गुआम तक पहुंच गए तो फिर तो सीधा अमेरिका है। वो जो जजीरे बने हुए हैं, हम बात कर चुके हैं, first line of defence, first chain islands कौन से हैं, सेकंड चेन कौन से हैं, तो गुआम सेकंड में आता है, तो गुआम को हिट कर सकते हैं एंडरसन एयरबेस। तो ये जो बातें ही हैं, लेकिन ये कि मामला कशीदा है।
चलिए दोस्तों वीडियो पर बात करते हैं। तो पहले मैं बताना चाहता हूँ कि pak media ने जो कहा कि एलएसी ख़त्म हो चुका है, ये एकदम गलत है। एलएसी ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि भारत और चीन ने कभी नहीं कहा कि एलएसी ख़त्म हो गया। तो जब तक दोनों देश नहीं मान लेते कि अभी कोई एलएसी नहीं है तो एलएसी अभी भी है। तो pakistani media ने ये भारत को नीचा दिखाने के लिए कहा है कि एलएसी तो ख़त्म हो गया, china ने भारत के हिस्से पर कब्जा कर लिया। तो इस पे pak media झूठ बोल रहा है। pak media सिर्फ भारत को कमज़ोर दिखाने के लिए ये सब बातें कर रहा है। और pak media जो कह रहा है कि गोली अगर चल गई तो वो कंट्रोल कैसे होगी, तो वो चीन को देखना चाहिए। मोदी जी ने तो कहा है कि चीनी सेना अगर भारतीय सेना पर हमला ना करे तो भारतीय सेना फायरिंग ना करे। तो चीनी सेना अगर भारतीय सेना पर हमला नहीं करेगी तो भारतीय सेना भी फायरिंग नहीं करेगी। और भारतीय सेना फायरिंग तभी करती है जब चीनी सेना भारतीय सेना पर हमला करती है। तो भारतीय सेना सिर्फ अपनी सुरक्षा के लिए चीनी सेना पर फायरिंग करती है। तो इसमें pak media जो कह रहा है कि गोली अगर चल गई तो ये कंट्रोल कैसे होगी, तो ये उन्हें चीन से पूछना चाहिए, क्योंकि चीन ही इंडिया का प्रोवोक कर रहा है। भारत ने तो कोई हरकत नहीं की, भारत ने तो कहा है कि वो एलएसी को मानते हैं, और चीनी नहीं कह रहा कि वो एलएसी को मानते हैं या नहीं। चीन अगर कह दे कि हम एलएसी को नहीं मानते तो भारत वहाँ से बातचीत कर सकता है, पर चीन ये भी नहीं कह रहा कि हम एलएसी को नहीं मानते और ये भी नहीं कह रहा कि हम एलएसी को मानते हैं। तो इसमें चीन की ज़्यादा गलती है और pak media को ये चीज़ बोलनी चाहिए। pak media सिर्फ यही कहता है कि इसमें सिर्फ भारत की गलती है और भारत ही चीन को प्रोवोक कर रहा है, जो एकदम झूठी बात है। और भारतीय सेना चीन के ऊपर फायरिंग ना करे तो क्या करे? अगर चीन ने भारतीय सेना पर हमला किया, भारतीय सेना क्या चुपचाप वहां पर बैठी रहे? और pak media हर बार चीन के प्रोपागेंडा न्यूज़पेपर को कवर करता है। चीन के प्रोपागेंडा न्यूज़पेपर ने जो कहा है कि भारत ने चीन को नहीं कहा कि भारत क्या चाहता है, तो भारत और चीन के बीच जो बातचीत हुई थी तो उसमें क्या भारत ने चीन को नहीं बताया कि भारत क्या चाहता है? और भारत ने अगर चीन को नहीं बताया तो चीन के जो मंत्री थे उन्होंने भारत से बातचीत क्यों की? अगर भारत ने ये नहीं बताया कि भारत क्या चाहता है तो ये एकदम झूठी बात है कि भारत ने चीन को नहीं बताया कि भारत क्या चाहता है चीन से। और pakistani media अगर चीन के प्रोपेगेंडा न्यूज़ को कवर करेगा तो pakistani media का एनालिसिस सिर्फ यही होगा कि भारत गलत है और चीन सही। और pak media जो कह रहा है कि पूरी दुनिया भारत और चीन के मामले में खामोश है, ये पूरा झूठ है। आपको पता होगा कि इसराइल, रशिया और अमेरिका तीनों ने इस पर बयान जारी किया है और तीनों देशों ने कहा है कि भारत और चीन आपस में इसको सुलझा ले। तो pak media इस पे तो खुलेआम झूठ बोल रहा है। और pak media अगर इस चीज़ पे झूठ बोल रहा है तो आपको पता होगा कि pak media और कौन कौन से चीज़ों पे झूठ बोल रहा होगा। और आखिर में मैं सिर्फ ये कहूँगा कि pak media जो कह रहा है कि भारत चीन का मामला चल रहा है तो अभी दूसरे देशों के साथ रिश्ते क्यों बना रहा है, ये एकदम बकवास बात है। क्योंकि pak media के मुताबिक भारत को अपना पूरा फोकस चीन पर रखना चाहिए और दूसरे देशों के साथ अपने रिश्ते नहीं बनाने चाहिए। मतलब कि भारत सब काम छोड़ के सिर्फ चीन को मनाने में लग जाए कि लद्दाख से निकल जाओ। ये कितनी बेवकूफ़ाना बात है, मुझे आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। pak media तो इस पर झूठ बोलना बंद नहीं करेगा। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.